Hi everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 12th का हिस्ट्री का theme number 11 REBELS AND THE RAJ का पार्ट नंबर थर्ड। ओके, तो इसमें जो हमारा टॉपिक है वह है what the REBELS wanted. And इससे पहले के जो भी हमारे टॉपिक्स है वो कवर अप हो चुके हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप जाकर के चेक कर सकते हो। एंड अगर नोट्स चाहिए तो उसके लिए भी इंस्टाग्राम का लिंक दिया हुआ है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें हम देखेंगे कि REBELS आखिर चाहते क्या थे। तो इस बारे में हमें कहीं ना कहीं से पता चला है, जो भी हम अभी पढ़ रहे हैं बेसिकली उन सारी चीज़ों के बारे में हमें कहीं ना कहीं से पता चल रहा है, ठीक है। कोई ऐसी चीज़ है, कोई ऐसी बुक है जो हमें इस बारे में बता रही है, तो वो चाहते क्या थे इस बारे में हमें बताने के लिए कोई ना कोई सोर्सेज ज़रूर होंगे, कोई ना कोई स्रोत ज़रूर होंगे, तो उस चीज़ के बारे में हम देखेंगे, ठीक है। We do not have much that throws light on the perspective of REBELS. तो भाई ये तो जान लो, ये इंपॉर्टेंट लाइन है आपके लिए कि हमारे पास इतनी सारी चीज़ें या फिर मतलब कोई भी चीज़ें एनफ नहीं है REBELS के पर्सपेक्टिव के बारे में जानने के लिए, वो आखिर चाहते क्या थे वो जानने के लिए हमारे पास कोई चीज़ एनफ नहीं है, ठीक है। Attempts to reconstruct what happened in 1857 are thus heavily and inevitably dependent on what the British wrote, ठीक है। तो जो भी हमारे हिस्ट्रियंस हैं, जो हमारी हिस्ट्री को रिक्रिएट कर रहे हैं, उसके बारे में हमें बता रहे हैं, उन सबको, ठीक है, 1857 के बारे में अगर कोई भी जानकारी इकट्ठी करनी है, अगर रिबेलियंस क्या चाहते थे, REBELS वो रिवॉल्ट क्यों कर रहे थे, इन सारी चीज़ों के बारे में भी अगर हमें जानना है तो हमें किस पे डिपेंडेंट रहना पड़ रहा है, हिस्टोरियंस को किस पे डिपेंडेंट रहना पड़ रहा है, जो ब्रिटिश ने लिखा है, ठीक है, जो उनके अकाउंट्स थे, जो भी उनके न्यूज़पेपर बोलो आप, डायरीज बोलो आप, लेटर्स बोलो, जो भी उनके लिखे हुए थे उस पर हैवीली डिपेंडेंट रहना पड़ रहा है, ठीक है। While these sources reveal the minds of officials that they tell us very little about what the rebels wanted. और जहाँ तक बात रही इनके लिखे हुए चीज़ों के ऊपर डिपेंड रहने की, इनके सोर्सेज पे डिपेंड रहकर जानने की कि REBELS क्या चाहते थे, तो अब भाई REBELS क्या चाहते थे वो पूरी तरह से तो ब्रिटिश नहीं लिखेंगे, ठीक है, वो जो भी लिखेंगे अपने बारे में ज़्यादा लिखेंगे, इनके बारे में कम लिखेंगे, ठीक है। तो वही है हमारे पास कि जो भी उनके अकाउंट्स हैं वो हमें रिबेलियंस क्या चाहते थे इसके बारे में बहुत ही कम बताते हैं, ठीक है। तो वही देखो यहाँ पे एक चीज़ याद रखना होगा कि हमारे पास REBELS के लिखे हुए कोई भी चीज़ क्यों नहीं है, ठीक है। तो बहुत कम चीज़ें हमारे पास इसलिए हैं क्योंकि उस टाइम में जो भी लीडर्स थे जो रिवोल्ट कर रहे थे वो उतने पढ़े लिखे नहीं होते थे, जो भी आम आदमी थे जो लिख सकते थे, ठीक है, वो उतने पढ़े लिखे होते नहीं थे, ठीक है। और सारे ब्रिटिशर्स पढ़े होते थे, आपको ये चीज़ तो पता ही होगा, ठीक है। इसलिए हमारे पास क्या है, सोर्सेज कम है।
The vision of unity, ठीक है। The rebel proclamation in 1857 repeatedly appealed to all section of the population irrespective of their caste and creed. अब आप यहाँ पे एक चीज़ देखोगे, इस रिवोल्ट में जो 1857 का रिवोल्ट हुआ उसमें जो भी प्रोक्लामेशंस थे, ठीक है, वो सारे सेक्शन ऑफ पॉपुलेशन के लिए थे। मतलब कि चाहे वो मुस्लिम हो, हिंदू हो, कोई और कास्ट का हो, फ़र्क नहीं पड़ना था, ठीक है। कौन अमीर है कौन गरीब है इससे फ़र्क नहीं पड़ रहा था। सब लोग क्या कर रहे थे, यूनाइट होकर के रिवोल्ट कर रहे थे, ठीक है। The rebellion was seen as a war in which both Hindus and Muslims had equally to lose or to gain. देखो, जो भी अब यहाँ पे ये चीज़ पता चल गया कि वो सारे सेक्शन ऑफ पॉपुलेशन के लिए थे, मतलब वो हिंदू मुस्लिम कुछ भी हो सकते हैं। तो अब जब गेन और लॉस की बात आती है तो क्योंकि वो दोनों ही शामिल हैं इसमें, सारे कास्ट के पॉपुलेशन शामिल हैं, तो जो गेन होगा जो लॉस होगा वो सबका इक्वली होगा, ठीक है। The proclamation that was issued under the name of Bahadur Shah appealed to the people to, people to join the fight under the standards of both Muhammad and Mahavir, ठीक है। तो अब देखो, मोहम्मद जिनको मुस्लिम लोग मानते हैं, महावीर जिनको हिंदू लोग मानते हैं, ठीक है। तो जो प्रोक्लेमेशन हुआ था, इशू हुआ था बहादुर शाह जफ़र के नाम पे, उसमें क्या था, मोहम्मद का नाम लेकर के, महावीर का नाम लेकर के बोला जा रहा था लोगों को इनके रिवोल्ट को ज्वाइन करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों सेक्शन ऑफ पीपल्स को बोला जा रहा था, ठीक है, उनसे अपील की जा रही थी, हो गया। तो आप देख भी सकते हो कि जो 1857 था वहाँ पे जो भी रिवोल्ट्स हुए उस टाइम में, उसमें सारे लोग यूनाइट होकर के लड़े भी थे, ठीक है। तो हमें एक चीज़ उस बारे में पता चलती है कि जो अपराइजिंग रिलीजियस डिवीज़न था, मतलब हिंदू और मुस्लिम के बीच में जो रिवोल्ट्स, मतलब उनके बीच में जो झगड़े क्रिएट हो रहे थे, ठीक है, वो किसकी वजह से हो रहे थे, तो ब्रिटिश की वजह से हो रहे थे। उन्होंने काफ़ी सारे ऐसे डिवीज़न क्रिएट करने के लिए, उन दोनों रिलीजन के बीच में झगड़े क्रिएट करने के लिए बहुत सारी कोशिशें इन्होंने करी है, ठीक है। जैसे कि एक एग्जांपल हमें मिलता है बरेली का, बरेली यूपी में है। यहाँ पे ब्रिटिश ने क्या करा था, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ खर्च किए थे हिंदू पॉपुलेशन पे, किसके अगेंस्ट जाने के लिए, मुस्लिम्स जो थे, मुस्लिम पॉपुलेशन जो थी हमारी कंट्री में, उसके अगेंस्ट जाने के लिए, ठीक है। तो क्योंकि ये साथ में होकर के जब लड़ाई कर रहे थे, रिवोल्ट कर रहे थे, तो ब्रिटिशर्स को बहुत ज़्यादा भारी पड़ रहा था, ठीक है। तो एक को अगर वो भड़का देंगे दूसरे के खिलाफ तो दोनों साथ में होकर के तो लड़ेंगे नहीं, और दोनों साथ में लड़ेंगे नहीं तो फिर क्या जो रिवोल्ट था वो आगे तक जाने की बात ही नहीं थी, ठीक है। लेकिन ये क्या हो गया, अटेम्प्ट फेल हो गया, ब्रिटिशर्स फेल हो गए क्योंकि हिंदू माने नहीं, मतलब उन्होंने ये फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ नहीं लिए और वो यूनाइट होकर के, एकजुट होकर के लड़ते रहे, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है कि किस तरह से जो लोग थे हमारे वो यूनाइट रहते थे, मतलब कि वो बिल्कुल भी एक दूसरे के खिलाफ नहीं जा रहे थे, ओके। आप देख सकते हो इतना अमाउंट खर्च करने के बाद भी।
आगे हमारे पास क्या है, against the symbol of operations. जो ऑपरेशंस मतलब जो पीपल्स थे, जो अपोजिट थे, उनके खिलाफ क्या था वो हम देखेंगे। The proclamations completely rejected everything associated with British rule और Firangi Raj as they called it. British rule जिसको फिरंगी राज कहते थे, तो जो भी चीज़ें उनसे रिलेटेड थी, एवरीथिंग, ठीक है, वो सबको रिजेक्ट कर रहे थे, चाहे वो कोई इंसान हो या फिर कोई भी चीज़ हो, ठीक है। The British the rebel leaders said could not be trusted. जो रिबल लीडर्स होते थे, ठीक है, जो रिवोल्ट करने वाले जो लोग होते थे, उनके लीडर्स होते थे, उनका कहना था कि जो ब्रिटिश लोग हैं वो बिल्कुल भी ट्रस्ट करने के लायक हैं ही नहीं, उन पर ट्रस्ट नहीं किया जा सकता है। What enraged the people was how British land revenue settlements had disposed landholders both big and small and the foreign commerce had driven artisans and weavers to ruin. ठीक है, जो पीपल्स को बहुत ज़्यादा मतलब वो कर रही थी, रिवोल्ट करने के लिए सहायता कर रही थी बोल सकते हैं, या फिर उनके मन में मतलब ऐसे जो जज्बात थे, ऐसे इमोशंस थे कि वो रिवोल्ट करे, वो आ रहे थे। तो वो क्यों आ रहे थे, उनके पीछे रीज़न था कि जो रिवो, रिवो, रेवेन्यू सेटलमेंट आया, उसने जो बड़े लैंड होल्डर्स थे, छोटे लैंड होल्डर्स थे, सबको क्या किया था, पूरी तरह से एकदम ख़राब कर दिया था, ठीक है, मतलब सबकी ज़िंदगी तबाह कर रखी थी उन्होंने इस सेटलमेंट ने। तो अब ऐसा कंडीशन आएगा, जो आर्टिशंस थे हमारी कंट्री में, जो वीवर्स थे, उनकी लाइफ भी एकदम बर्बाद हो रखी थी, जो फॉरेन कॉमर्स था, जो बाहर से चीज़ें आ रही थी, उसने इनकी ज़िंदगी ख़राब कर रखी थी। तो जो रिवोल्ट करने वाले पीपल थे उनमें से ही कोई ना कोई लैंड होल्डर होगा, कोई ना कोई आर्टिशन होगा, कोई ना कोई वीवर्स होगा। तो जब उनकी चीज़ें उनसे छीन ली जाएंगी तो वो अपोजिट में तो खड़े होंगे ही होंगे, और उनको रिवोल्ट करने के लिए ये चीज़ें तो मतलब बहुत ज़्यादा उनके लिए हेल्पफुल रहेगी, ठीक है। तो ये चीज़ें थी। The REBELS one one the REBELS wanted to restore that world which was familiar to them. अब REBELS क्या चाहते थे, तो इनकी सारी चीज़ें इनसे छीन रही थी, छीन चुकी थी, तो वो क्या चाहते थे, उनकी चीज़ें वापस इनको मिल जाए जिससे वो फैमिलियर हुआ करते थे, ठीक है। मतलब यहाँ से एक चीज़ आप समझ सकते हो कि जो कोर्ट सिस्टम था, जो मुग़ल एम्पायर था, मुग़ल साम्राज्य था, तो वो उनके लिए अच्छा था, क्योंकि उस साम्राज्य के अंदर, मुग़ल एम्पायर के अंदर वो सब एकजुट होकर के रहते थे, सारे समुदाय के लोग, सारे रिलीजन्स के लोग, ठीक है। तो वो उनके लिए अच्छा था और वो चाहते थे कि वापस से हम वैसे ही बन जाए, या जो भी चीज़ें हमसे छीन रही है वो हमें वापस मिल जाए, ठीक है। The proclamations expressed the widespread fear that British were bent on destroying the caste and religions of Hindus and Muslim and converting them to Christianity. अब भाई देखो, यहाँ पे एक प्रोक्लेमेशंस ये भी एक्सप्रेस्ड करता है कि जो ब्रिटिश थे वो क्या कर रहा, करना चाहते थे, तो जो रिलीजन है, जो कास्ट है, वो सब कुछ डिस्ट्रॉय कर रहे थे, हिंदू मुस्लिम्स को किस चीज़ में कन्वर्ट कर रहे थे, क्रिश्चियन में कन्वर्ट कर रहे थे, ठीक है। तो आपको याद होगा कि जो अफवाह हमने पढ़ी थी पिछले वीडियो में, शायद हमने पढ़ी थी या फिर फर्स्ट वाले में, कि बहुत सारी अफवाहें आ गई थी, ठीक है। तो बहुत सारी अफवाहों में ये भी था कि जो हमारे काऊ थे, पिग्स थे, उनकी चर्बियों से जो हमारे बारूद थे या फिर बंदूक की गोलियाँ थी वो बनाई जा रही थी, वो उसका कवर काऊ के पिग के चर्बियों का होता था, उनके फैट्स का होता था। या फिर एक और था कि जो गेहूँ का आटा था उसमें जो काऊ बोन्स है वो मिलाए जा रहे हैं। इन सारे अफवाहों पे लोग इसीलिए यकीन कर ले रहे थे क्योंकि पहले से ही उनको पता था जो ब्रिटिश है वो उनको कन्वर्ट करना चाहते हैं क्रिश्चियन में, ठीक है। ये हो गया हमारा। आगे हमारे पास है, in many places the rebellion against the British widened into an attack on all those who were seen as allies of the British और लोकल ऑपरेसर्स। अब देखो, बहुत सारे जगहों पे जो रिबेलियंस थे वो सारे लोगों के खिलाफ चले गए थे। कौन सारे लोग? जो भी ब्रिटिश से जुड़े हुए थे, जो उनके अलाइज थे, ठीक है, जो उन पे डिपेंडेंट थे और जो उनसे मतलब जैसे होता है ना कि अगर वो इंडियन भी है और वो ब्रिटिश के लिए काम कर रहा है, ठीक है, वो सारी जानकारी उसको देता है या फिर उसके लिए ही काम करता है पूरी तरह से, अब चाहे जो वो करे, तो वो उन लोगों के अपोजिट भी थे, अब चाहे वो कोई भी हो, ठीक है, जो भी उनके अलाइज हो, कोई लोकल ऑपरेसर हो, वो सबके खिलाफ जा चुके थे रिबेलियन, ठीक है। In villages they burnt account books of money lenders. जो मनी लेंडर्स थे उनके अकाउंट्स उन्होंने जला दिए। अकाउंट क्यों जलाए जा रहे थे? क्योंकि वो बहुत सारा सिर्फ उधारी लिखते जा रहे हो, वो भी मतलब जिसका कोई रीज़न नहीं था, ठीक है, मतलब जो सच नहीं था वो भी वो लिखते थे, तो इस तरह से उनके अकाउंट्स जला दिए गए। This reflected an attempt to overturn traditional hierarchies, rebel against all oppressors. It present a glimpse of an alternative vision. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें, ये अटेम्प्ट्स हमें किस चीज़ को रिफ्लेक्ट करती है? जो ट्रेडिशनल हायरार्कीज है, ठीक है, REBELS अगेंस्ट ऑल ऑपरेशंस, वो किस तरह से उनके अपोजिट में जा खड़े हुए थे REBELS, इन सारी चीज़ों को वो क्या करती है, ये हमें रिफ्लेक्ट करती है, ठीक है, बताती है। और ये क्या करती है, एक अल्टरनेटिव विजन को भी प्रेजेंट करती है। अब हमारे पास आगे क्या है, the search for alternative power. Once British rule had collapsed, the rebels in places like Delhi, Lucknow and Kanpur tried to establish some kind of structure of authority and administration. अब देखो, जब एक बार मतलब दिल्ली और लखनऊ और कानपुर में इनका राज्य ख़त्म हुआ, कोलैप्स कर गया ब्रिटिश का रिवोल्ट की वजह से, तो जो लोग थे, जो रिवोल्ट करने वाले लोग थे, जो रिबेलियंस थे, वो क्या कर रहे थे, तो वो ट्राई कर रहे थे अपनी जो पहले की कोर्ट जैसे था ना कि कोर्ट लगाया जाता था, उस तरह से जो भी चीज़ें चलती थी वो सारी वो वापस लाने की कोशिश कर रहे थे, ठीक है, वो अपनी अथॉरिटी वगैरह सारी पहले जैसी वापस लाने की कोशिश कर रहे थे। The attempt shows that the rebel leadership wanted to restore the pre British world of the eighteen century. Eighteen century का जो वर्ल्ड था प्री ब्रिटिश वर्ल्ड, उसको वो वापस लाने की कोशिश कर रहे थे। जिस तरह से वो अपने पावर्स, अपने एडमिनिस्ट्रेशन को चेंज करने की कोशिश कर रहे थे, पहले जैसा इस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहे थे, उससे ये बात पता चल रही थी, ठीक है।
हमारे पास है रिप्रेशंस। इसमें क्या है? From all accounts, it is clear that we have of 1857 that the British did not have an easy time in putting down the rebellion. अब सारे अकाउंट से हमें पता क्या चलता है, ये चीज़ हमारा क्लियर हो जाता है कि ब्रिटिश के लिए ये टाइम बिल्कुल भी इजी नहीं था। मतलब जैसे हमेशा इजी होता है कि वो कुचल करके सबको ख़त्म कर देते थे, फांसी पे लटका देते थे और सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती थी, रिवोल्ट ख़त्म हो जाता था। लेकिन ये जो 1857 का रिवोल्ट था वो इतना आसान ब्रिटिशर्स के लिए साबित नहीं हुआ, ठीक है। रिबिलियंस को नीचे कर देना, उन्हें ख़त्म कर देना, ये सब आसान उनके लिए साबित नहीं हुआ। Before standing out troops to reconquer North India, the British passed a series of laws to help them quell in insurgency. तो सेंडिंग जो ट्रूप्स थे उनके, जो उनके सैनिक थे, उनकी जो सेना थी, उसको नॉर्थ इंडिया को रिकॉन्क्योर करने के लिए, उसको दोबारा जीतने के लिए भेजने से पहले उन्होंने क्या करा, बहुत सारे लॉज उन्होंने पास करे, ठीक है। A number of acts passed in May and June 1857. 1857 के मई एंड जून महीने में बहुत सारे लॉज पास करे गए, ठीक है। Rebellion would have only one punishment, death. अब देखो एक चीज़ तो है कि बहुत सारे एक्ट्स पास कर दिए गए, अब उसके अलावा जो रिबेलियंस थे उनके लिए अगर सज़ा है कोई तो वो क्या थी, पनिशमेंट डेथ, मतलब सजाए मौत। तो अगर रिबेलियंस कोई भी है, अगर वो पकड़ा गया है तो उसको सिर्फ मौत की सज़ा ही दी जा सकती है, उसके अलावा उसे माफ़ तो बिल्कुल भी नहीं किया जा सकता है। The British began the task of suppressing the revolt with these newly enacted special laws. ठीक है, ये सारे जो भी लॉज थे जो उन्होंने लाए थे मई जून 1857 में, उन सारे लॉज की हेल्प से वो क्या कर रहे थे, वो मतलब जो रिवोल्ट था उसको सप्रेस करने की, उसको कुचलने की कोशिश कर रहे थे, ठीक है। टू रिकॉन्क्योर दिल्ली, रिकॉन्क्योर दिल्ली मतलब दिल्ली को वापस से जीतने के लिए उन्होंने क्या करा, टू अटैक कर दिया एक ही बार में। पहला तो कोलकाता से और दूसरा कहाँ से, पंजाब से, ठीक है। अब दो जगह से अटैक करेंगे तो बचने की तो बात बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन देखते हैं क्या हुआ था। Attempts to recover Delhi began in early June 1857, but it was only in late late September that the city was finally captured. लेकिन ये कैप्चर कब किया गया, जून में, 1857 के जून में जो है ये हमला बोला गया था कलकत्ता एंड पंजाब से, ठीक है। लेकिन ये कब कैप्चर कर पाया दिल्ली के ऊपर, सितंबर में, जून से सितंबर आप देख सकते हो, 2-3 महीने के बीच का गैप था ये, और इतने सालों मतलब इतने महीने लड़ाई चलती रही। Fighting and losses on both side were heavy, दोनों तरफ से ही जो झगड़े हुए, जो रिवोल्ट हुआ, जो फाइटिंग हुई और लॉसेज हुए वो बराबर के हुए, ठीक है। मतलब बराबर के नहीं लेकिन बहुत ही ज़्यादा दोनों तरफ से हुआ। क्यों हुआ, रीज़न क्या था इसका, क्योंकि जो REBELS थे from all over North India had come to Delhi to defend the capital. Capital को बचाने के लिए सारे लोग नॉर्थ इंडिया के कहाँ पहुँच चुके थे, दिल्ली पहुँच चुके थे। इसीलिए दोनों तरफ इधर भी भारी सेना इधर भी भारी सेना है, तो लॉसेज इधर से भी ज़्यादा होंगे इधर से भी ज़्यादा होंगे, और काफ़ी लंबे समय तक इसीलिए ये चला था वॉर, ठीक है, दिल्ली को रिकॉन्क्योर करने के लिए। In Gangetic plain to the progress of British reconquest वो स्लो। गैंगेटिक प्लेन जो था वहाँ पे भी रिकॉन्क्योर करने का जो जगह थी सारी, उनको वापस से जीतने के लिए इनकी जो चीज़ें चली, इनका जो वॉर चला वो काफ़ी स्लो रहा, मतलब बहुत जल्दी वो नहीं रिकॉन्क्योर कर पाए। अवध में, अवध मार्च में 1858 में कंट्रोल में आया, ठीक है, और माना भी जाता है कि सबसे लेट, मतलब, मतलब काफ़ी लेट लगा अवध को कंट्रोल करने में। The British use military power on a gigantic scale. अब देखो मिलिट्री पावर को तो यूज़ कर रहे थे वो बहुत ही ज़्यादा लार्ज स्केल पे, लेकिन इसके अलावा वो क्या कर रहे थे, they had also offered united res-, united resistance and tried to break up the unity by promising them, promising to give back the big holders, land holders their estates, ठीक है। यहाँ पे कुछ मतलब बोलने में थोड़ी सी दिक्कत हो गई तो आप लोग समझ लीजिएगा, मैं समझा दे रही हूँ कि मिलिट्री पावर के अलावा, मिलिट्री पावर तो लार्ज स्केल पे यूज़ किया ही इन्होंने जीतने के लिए, रिकॉन्क्योर करने के लिए, लेकिन उसके अलावा वो क्या कर रहे थे, तो जो बड़े-बड़े लैंड होल्डर्स थे, ठीक है, उनको वो प्रॉमिस कर रहे थे कि आप हमारी तरफ आ जाओ और हम क्या करेंगे, आपको आपकी जागीरें वापस लौटा देंगे, आपके जो भी ज़मीन हमने लिए हैं वो सारे आपको वापस लौटा देंगे, ठीक है। तो rebels land holders were dispossessed and the loyal rewarded. अब देखो जो रिबेल्स थे, जो लैंड होल्डर्स जो कि उनकी बात नहीं माने, उनको मतलब ज़मीन नहीं दिया गया, उनको वहाँ से भगा दिया गया। अब देखो अगर ब्रिटिश जीत जाएगी तो वो क्या करेगी, जो रिबेलियंस थे उनको जीने देगी, उनको कुछ देगी? बिल्कुल भी नहीं देगी, ठीक है। तो उनको भगा दिया गया, जो बचे उनको तो वैसे ही मार दिया गया, और जो लॉयल थे ब्रिटिश के लिए, जो लॉयल बनकर रह गए, मतलब जिन्होंने उनकी बात मान ली, वो उनकी तरफ हो गए, उनको रिवॉर्ड किया गया। लेकिन आपको पता नहीं है कि ब्रिटिश भरोसा करने के लायक नहीं थे। इसका मतलब क्या था कि वो एक बार रिवॉर्ड तो कर रहे लेकिन कुछ ही दिनों बाद वापस वो वही करते, ठीक है। Many land holders died fighting the British और they escaped into Nepal where they died of illness and starvations. ये याद रखना आप लोग कि क्या हुआ था, जब लैंड होल्डर्स फाइट कर रहे थे तो बहुत सारे लैंड होल्डर्स फाइट करते करते मर गए, और बहुत सारे जब ब्रिटिश जीत गए तो वो क्या किए, नेपाल भाग गए, और वहाँ पे क्या हुआ, वहाँ पे वो बीमारी के कारण, भूखमरी के कारण मारे गए, ठीक है, ये था। आगे हमारे पास क्या है, images of the revolt. Revolt के क्या इमेजेस रहे हैं वो हम देखेंगे। How do we know about the revolt, हमें कैसे पता चलता है इसके बारे में, about the activities of revolts, जो एक्टिविटीज़ थी रिबेल्स की उनके बारे में, जो मेजर्स ऑफ रिप्रेशंस थे जिनके बारे में हमने अभी डिस्कस करा, उन सब के बारे में पता कैसे चलता है। तो हमें ये तो पता चल गया कि ये सब हमें ब्रिटिश रिकॉर्ड्स से ज़्यादा पता चलता है, और जो रिबेलियंस थे उनके रिकॉर्ड्स हमारे पास ज़्यादा है नहीं, क्योंकि वो ज़्यादा पढ़े लिखे होते नहीं थे। We have very few records on the rebels point of view. Rebels के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे पास बहुत कम है, और जो इंग्लिश पॉइंट ऑफ व्यू है उससे ज़्यादा मिले हैं। A few rebel proclamations and notifications as also some letters that revolt leaders wrote. जो रिबेल लेटर्स, रिबेल लीडर्स होते थे उनके लिखे हुए कुछ प्रोक्लेमेशंस जिनकी वजह से, जिनसे वो क्या करते थे, दूर दूर तक पहुंचाया जाता था जिनको, और बताया जाता था कि आप लोग हमारे रिवोल्ट को ज्वाइन करो, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें, नोटिफिकेशन जो वो भेजते थे, जो लेटर लिखते थे एक दूसरे को, उन सबसे हमें पता चलता है, ठीक है। बस यही उनके पॉइंट ऑफ व्यू थे, इससे ज़्यादा हमें और कोई सोर्स नहीं मिलते हैं। But historians till now have continue to discuss rebel actions primarily through accounts written by British. और आज भी ब्रिटिश किस पे, आज भी हिस्टोरियंस किस पे जो है डिपेंड करते हैं इन सब चीज़ों के बारे में बात करने के लिए या फिर उनके बारे में हमें बताने के लिए किस पे डिपेंडेंट है, तो ब्रिटिश के लिखे हुए जो अकाउंट्स हैं उन पे, ठीक है। अब देखो उनके लिखे हुए तो बहुत सारे हैं, जैसे कि colonial administrations and military men left their versions in letters and diaries, autobiographies and official histories. जो एडमिनिस्ट्रेटर्स होते, होते थे, मिलिट्री मैन होते थे, वो अपने letters, diaries, autobiographies and official histories छोड़ गए, लिख गए, ठीक है, उनसे हमें पता चलता है। उसके अलावा क्या है, innumerable memos, notes, assessments of situation, reports, इन सबसे पता चलता है हमें। ये सब हमने किसके पढ़ रहे हैं, ब्रिटिश का लिखा हुआ है, ठीक है। और उसके अलावा record of the mutiny, important record जैसे कि the pictorial images produced by the British and Indians, images भी हैं, ठीक है। इमेजेस में देखो क्या है, paintings, pencil drawings, etchings, posters, cartoons, bazaar prints, ये सारे भी क्या हैं, ये सारे हमारे सोर्सेज हैं, ठीक है। ब्रिटिश न्यूज़पेपर्स एंड मैगजीन्स, उसके अलावा ब्रिटिश न्यूज़पेपर्स एंड मैगजीन्स, तो इन सारे सोर्सेज से हमें किसके बारे में पता चलता है, उस रिवोल्ट के बारे में पता चलता है, ठीक है, जो कि लिखे हुए हैं ब्रिटिशर्स के द्वारा। आगे हमारे पास है सेलिब्रेटिंग द सेवियर्स। इसमें हम बेसिकली पढ़ने वाले हैं कि जो ब्रिटिशर्स थे, जो मतलब जिन्होंने अपने लोगों को बचाया उनके बारे में, ठीक है। British pictures offer a variety of images that were meant to provoke a range of different emotions and reactions. अब डिफरेंट इमेजेस से हमें different types of emotions, reactions के बारे में पता चलेगा। जैसा इमेज होता है उसी तरह से हमें पता चलेगा, ठीक है। उसको देख करके हमारे मन में कुछ अलग-अलग चीज़ें आएंगी कि वो हाँ इस तरह से सिचुएशन होगा, ये सब। जैसे कि relief of Lucknow painted by Thomas Jones Barker in 1859। 1859 में ये पेंट करा गया था। इसमें क्या था कि इसमें मतलब बहुत सारे लोग होते हैं, ठीक है, लेकिन उनमें लीडर जो होता है वो लॉरेंस होता है, हेनरी लॉरेंस। और हेनरी लॉरेंस जो हेनरी लॉरेंस होता है वो अपने लोगों को लेकर के एक जगह छुप जाता है जहाँ पे वो तो मारा जाता है, लेकिन उसके जो भी लोग होते हैं वो मतलब बचे रहते हैं, ठीक है। और उसमें बहुत सारी औरतें होती हैं, बहुत सारे बच्चे होते हैं जो कि काफ़ी डरे हुए होते हैं, ये सारी चीज़ें थी, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, जेम्स आउट्रम और हेनरी हैवलॉक आते हैं। उसके 20 दिन बाद कॉलिन कैम्पबेल आता है जो कि अपॉइंटेड होता है new commander of British forces in India. ये सबको ब्रिटिश हीरोज़ माना जाता है क्योंकि इन लोगों ने क्या किया, उन बच्चों को, उन जो औरतें थी उन सबको, जो इंग्लिश औरतें थी उन सबको बचाया, ठीक है। और ये जो पेंटिंग है वो क्या करती है, सेलिब्रेट करती है movement of Campbell's entry, ठीक है, जो कैम्बल्स की एंट्री हुई थी उसको ये सेलिब्रेट करती है ये पिक्चर की कैसे वो उन्हें आकर के बचा लिया था सबको। In British accounts the siege of Lucknow became a story of survival. British accounts में ये जो सीज ऑफ लखनऊ है वो क्या हो गया, स्टोरी ऑफ सर्वाइवल बन गया। 5.2 है हमारा English women and the honour of Britain. English women और ऑनर ऑफ ब्रिटेन, ठीक है, उनके साथ क्या हुआ, वो उन्होंने किस तरह से मतलब सर्वाइव किया, वो हम सारी चीज़ें देखेंगे। Newspaper reports have a power over public imagination, they shape feelings and attitudes to events. Newspaper reports जिनमें जो भी चीज़ें आती हैं वो सब क्या करती है, हमारे फीलिंग्स और एटीट्यूड्स को उस इवेंट को लेकर के शेप करती है, हमारी इमेजिनेशंस को बताती है कि हम किस तरह से इमेजिन करेंगे अगर कोई भी सिचुएशन हमारे सामने न्यूज़पेपर में दिखता है तो कि अरे हाँ इस तरह से चल रहा होगा, ठीक है। तो ये सब। The British government was asked to protect the honour of innocent women and ensure the safety of helpless children. अब देखो कोई चीज़ न्यूज़पेपर आती है, न्यूज़पेपर में तो थोड़ी बढ़ा चढ़ा करके आती है, और ये जब ब्रिटिशर्स लोग जो पढ़ रहे थे, वहाँ के जो लोग थे पीपल्स, वो पढ़ रहे थे, तो वो क्या कर रहे थे, वो ब्रिटिश गवर्नमेंट से ये बोल रहे थे कि जो इनोसेंट वुमेन भारत में फंसी हुई हैं उन सबको मतलब हेल्प किया जाए, उनकी सेफ्टी के लिए मतलब उनको प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ किया जाए, ठीक है, ये सब की डिमांड कर रहे थे वहाँ के पीपल्स। इन मेमोरियम देखो ये बनाया गया है पिक्चर जिसमें कि देखो पहले देख लो किसके द्वारा बनाया गया है, Joseph Noel Paton, 2 years after the mutiny, जो विद्रोह हुआ उसके 2 साल बाद 1859 में ये भी बनाया गया, ठीक है। इसमें क्या है, इसमें बहुत सारी औरतें होती हैं और बच्चे होते हैं जो कि एक जगह पे छुपे हुए होते हैं, ठीक है, ये है इसमें। Another sketch of Miss Wheeler stands firmly at the centre defending her honour. एक है मिस व्हीलर का जिसमें कि वो खड़ी होती है बीच में और अपने रिस्पेक्ट मतलब अपने ऑनर को बचा रही होती है, ठीक है, बाकी उससे लड़ करके। तो ये इस तरह के स्केचेस, इस तरह की पेंटिंग्स उस टाइम में बनाई गई हैं। वेंजेंस एंड रिट्रीब्यूशन, इसमें क्या हमारा visual representation and news about the revolt created a milieu in which violent repression and vengeance were seen as both necessary and just, ठीक है। तो इसमें हम क्या देखेंगे, जो विजुअल रिप्रेजेंटेशंस हुए और जो हमारे रिवोल्ट्स थे वो क्या करते हैं, न्यूज़ क्या करते हैं, वो सारी चीज़ें हमें बताते हैं कि किस तरह से वहाँ पे चीज़ें चल रही हैं, किस तरह से जो लोग हैं वो मतलब कोशिश कर रहे हैं बचने की, खुद को बचाने की, और किस तरह से सामने खड़े हुए हैं, ठीक है। आगे हमारे पास क्या है, आगे हमारे पास है the performance of terror. The urge for vengeance and retribution was expressed in the brutal way in which the rebels were executed. ये क्या किया गया है, ये मतलब बहुत ही ज़्यादा वो से किया गया है, जो वेंजेंस है और रिट्रीब्यूशन है उसको ब्रिटल वे में किया गया है, ठीक है। मतलब उन्हें माफ़ी की तो बिल्कुल भी बात ही नहीं है। उनमें क्या किया गया है कि जो भी लोग हैं, जो इंडियन पीपल्स हैं, जो रिवोल्ट करने वाले लोग हैं, उनको तोप से उड़ा दिया गया, ठीक है। मतलब ऐसे पिक्चर्स बनाए गए हैं जिसको तोप से उड़ाया जा रहा है, फांसी पर लटकाया जा रहा है लोगों को, ठीक है, इस तरह से पेंट किए गए हैं उनको, तो मतलब बिल्कुल भी छोड़ना नहीं। और ये सारे पेपर्स में आउट हो रहे थे, छप रहे थे।
नो टाइम फॉर क्लैमेसी, इसमें देखो जब भी कोई सीरियस मैटर चल रहा होता है, सीरियस बात, और जो रिवोल्ट हो काफ़ी सीरियस हो चुका था अंग्रेज़ों के लिए भी, इंडियंस के लिए भी, ठीक है। तो इसमें क्या था कि अगर हम कोई मतलब ऐसी बात करते हैं जैसे कि इंडियंस पूरा एकदम गुस्से में है, सबको मारने की कोशिश कर रहे हैं, और जो ब्रिटिशर्स है अगर उसमें से कोई कहे कि हम आराम से बात करके उन लोगों को और शांत करने की कोशिश करेंगे तो उनकी कोई बात मानेगा? बिल्कुल भी नहीं मानेगा, उसको मजाक में ले लिया जाएगा। तो वैसे ही एक गवर्नर जनरल है कैनिंग, जिन्होंने क्या करा, जिन्होंने कहा कि हम अच्छे से बात करेंगे लोगों से, ठीक है, मतलब जो भी पीपल से जो रिवोल्ट करें उनसे अच्छे से बात करेंगे और बोलेंगे कि मतलब वापस से वैसा नहीं होगा, उनकी लॉयल्टी हम जीतने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो इन पर क्या किया था ब्रिटिश प्रेस, प्रेस ने मजाक उड़ाया था, ठीक है, उनका मजाक उड़ाया गया था इस बात पे। आगे हमारे पास है नेशनलिस्ट इमेजरीज, इसमें क्या देखना है हमें, इसमें हमारे पास the nationalist movement in the twentieth century drew its inspiration from the events of 1857। जो नेशनलिस्ट मूवमेंट हुआ ट्वेंटी सेंचुरी में वो किससे इंस्पायर्ड है, इवेंट्स ऑफ 1857, उससे कहीं ना कहीं इंस्पायर्ड होती है, ठीक है। और इसको हम किस लिए मनाते हैं 1857 वाले इस इवेंट को, तो celebrated as first war of independence, ठीक है। इंडिपेंडेंस का ये पहला वॉर था हमारे इंडिया की तरफ से, जिसमें कि सारे सेक्शन ऑफ पीपल्स क्या थे, एकजुट होकर के लड़ रहे थे। मेमोरी ऑफ 1857 का सबसे बड़ा हिस्सा जो है, जिसको सब लोग मतलब सबके मन में ये पता हो 1857 मतलब रानी ऑफ झांसी से रिलेटेड है, ठीक है। और देखो कुछ लाइंस भी हैं इस पे, बहुत सारे सीरियल्स भी आ चुके हैं, बहुत सारे पोस्टर्स आ चुके हैं, ठीक है। इसके बारे में कोई स्टोरीज भी बहुत सारी हैं, तो हमें पढ़ने के बाद पता चलता है। और इससे रिलेटेड भी बहुत सारे जो लीडर्स थे वो भी इसमें शामिल हो जाते हैं। मतलब ये एक स्टोरी होती है रानी ऑफ झांसी की, लेकिन बहुत सारे लीडर्स इसमें शामिल होते हैं 1857 के। और एक जो लाइन है, देखो ये लाइन नहीं पोएट्री हम बोल सकते हैं, 180 लाइन की ये पोएट्री है, मैंने याद करी थी बचपन में, ठीक है। हमारे बुक में तो नहीं थी बट हमें मुझे कहीं से मिला था तो वो मैंने याद कर ली थी। जो भी गवर्नमेंट स्कूल होते हैं उसकी हिंदी की बुक में ये जो है पोएम है। तो सुभद्रा कुमारी चौहान की लिखी हुई ये जो लाइन है, जो पोएट्री है, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, इसका मतलब ये है कि वो पूरा एकदम से जो जैसे हमारे मेन लोग लड़ते हैं बिल्कुल उस तरह से उस अवतार में आकर के उन्होंने लड़ाई की थी, तो इस तरह से उनके लिए ये लिखा गया था पोएट्री, ठीक है, लिखा गया है, जिसको हम लोग आज भी पढ़ते हैं। तो गाइस ये चैप्टर तो हमारा ख़त्म हो चुका है और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर था। तो जो भी बोल रहे थे कि ये चैप्टर कब कंप्लीट होगा, तो उनके लिए ये बहुत अच्छी बात है कि चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। एंड कोशिश करूँ कि आगे जो चैप्टर्स है वो भी जल्दी कवर हो जाए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। एंड इंस्टाग्राम के लिए दिया हुआ है लिंक, जाकर के आप चेक कर लेना। एंड अगर अच्छी लगी हो वीडियो, समझ में आई हो तो please don't forget to like, comment, share and subscribe.